So hello everyone, so guys आज हम लोग जो बात करने जा रहे हैं वो process costing के बारे में बात करने जा रहे हैं। Process costing, चलिए process costing होता क्या है, प्रोसेस मतलब क्या, सबसे पहले इंपॉर्टेंट प्रोसेस मतलब क्या। तो गाइस देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोसेस मीन्स क्या। A process means a distinct manufacture operation or stage in a process industries. The raw material goes through a number of process in a sequence before the finished product is finally produced. Sentence का मतलब क्या है पहले जानने की कोशिश करते हैं। प्रोसेस क्या है, प्रोसेस क्या है, देखिए जो मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है फैक्ट्रीज के अंदर, राइट। डिस्टिंक्ट मतलब अलग अलग प्रोसेस से, जैसे कि अगर मैं बात करूँ, देखिए एग्जांपल कोपरा क्रशिंग, जैसे कि अगर हमको कोकोनट ऑयल बनाना है, क्या बनाना है, कोकोनट ऑयल बनाना है, एग्जाम्पल लेते हैं ना सबसे बेस्ट, कोकोनट ऑयल बनाना है तो सबसे पहले क्या करेंगे, फर्स्ट प्रोसेस में किया जाएगा कोपरा को क्रशिंग किया जाता है, फिर उसको रिफाइनिंग किया जाता है सेकेंड प्रोसेस में, एंड थर्ड प्रोसेस में उसको फिनिशिंग दे के उसको फिनिश गुड्स बना दिया जाता है। तो इसी को बोलते हैं process. Okay, distinct manufacturing operation या फिर कोई स्टेज, जो स्टेज मतलब कि प्रोसेस मतलब स्टेज होके पहले प्रोसेस में जाएगा पहला स्टेज है, उसके बाद सेकंड प्रोसेस में जाएगा सेकंड स्टेज, उसके बाद ऐसे धीरे धीरे प्रोसेस होके लास्ट में फाइनल गुड्स बनता है। जैसे कि रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करते हैं हम लोग किसमें, फिनिश गुड्स में। रॉ मटेरियल पहले स्टेज में क्या रॉ मटेरियल रहेगा उसको हम लोग क्या करेंगे, ओके, उसको हम लोग क्या करेंगे, सेमी फिनिश गुड्स बनाते हैं सेकंड प्रोसेस में, देन लास्ट प्रोसेस में जाके वो फिनिश गुड्स बन जाता है, वही बता रहा है। तो यहाँ पे यही लिखा है in a process industry, okay, the raw material goes through a number of process. लिखा रॉ मटेरियल को कितने भागों से गुजर के जाना पड़ता है, नंबर ऑफ प्रोसेस से जाना पड़ता है इन अ सीक्वेंस। और भी सीक्वेंस में ऐसा नहीं फर्स्ट से डायरेक्ट थर्ड में चले गए, ओके, सीक्वेंस होना चाहिए जब तक वो फिनिश प्रोडक्ट वो बन नहीं जाता, ओके, बन के रेडी नहीं हो जाता। ओके, एग्जाम्पल देखिए कोकोनट ऑयल का लिया गया है। ओके, जब से सब अगर हम लोग को कोकोनट ऑयल बनाना है तो सबसे पहले हम लोग को खोपरा को ब्रशिंग करना पड़ता है, रिफाइनिंग करना पड़ता है, देन उसके बाद फिनिशिंग। तो ऐसे तीन प्रोसेस है। अब ओके, इसको बोलते हैं प्रोसेस। बात को समझ में आया? चलिए अब process costing क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है process costing. Process costing is a method of costing. Objective type के क्वेश्चन में पूछ सकता है process costing क्या है, टेक्निक है क्या, मेथड है या फिर टाइप से क्या है, बताइए process costing. तो process costing क्या है, मेथड ऑफ कॉस्टिंग, बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी भी बता रहा हूँ। तो ये क्या करता है, मेथड ऑफ कॉस्टिंग क्या करता है, फाइंड आउट करता है cost of product in each process, मतलब कि हर प्रोसेस में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट मतलब कितने रुपए का खर्चा लगा है। ओके, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट मतलब अगर आप खोपरा क्रशिंग कर रहे हो प्रोसेस वन में तो प्रोसेस वन के खर्चे कितने हुए हैं वो कैलकुलेट करके देता है process costing. क्या है ये, एक मेथड है कॉस्टिंग का। ओके, इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में पूछ सकता है, मैं अभी भी बता रहा हूँ। चलिए अब ऑब्वियसली सी बात है गाइस, अगर आप प्रोसेस करोगे कुछ ना कुछ लॉस होगा ही होगा, राइट। मशीन में डालते समय अगर मशीन अगर आपका है, मशीन में प्रोसेस करते समय कुछ ना कुछ नुकसान होगा कि नहीं होगा। ओके, तो गाइस ये सारे वेस्ट है, लॉसेस है, दिख रहा है वेस्ट, लॉसेस, नॉर्मल लॉस होगा, एबनॉर्मल लॉस होगा, एबनॉर्मल गेन होगा, ये सब ये सब मैं आपको बताने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप ये टेबल को देख ले, ये सारी चीज़ों को आप देख ले। ओके, ये सारी चीज़ें को देखने के बाद मैं आपको पूरा ये थियरी पार्ट जो है पूरा का पूरा आपको लर्न करवाऊंगा।
सिखा दूंगा पूरा का पूरा, don't worry guys. Okay, simple सा है ये थियरी पार्ट्स। तो सबसे फर्स्ट मैं आप लोगों को एक कहानी सुनाता हूँ, पहले कहानी देखो। देखिए गाइस, कहानी को सुनते हुए चलेंगे। ओके, तो देखिए सबको दिख रहा है I hope. तो चलिए देखिए, सबसे फर्स्ट ये एक प्रोसेस मतलब प्रोसेस वन है, मतलब कोई मशीन होगा। यहाँ पे एक लेबर है, ये दिख रहा है इनपुट, मतलब कुछ ये लेबर जो है रॉ मटेरियल इस मशीन के अंदर डाल रहा है। बात समझ में आ? तो इस लेबर ने जो रॉ मटेरियल डाला हुआ है वो है ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स का। कितने का है? ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स का। ओके, मतलब ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स का रॉ मटेरियल है। एक यूनिट अट्ठाईस रुपये का, मतलब ट्वेंटी एट रुपीज़ का है। ये इतने मशीन में ये ओके डाल रहा है। क्या जरूरी है बीस हज़ार अगर ये यूनिट डाल रहा है तो बीस हज़ार का बीस हज़ार पूरा ये मशीन में चला गया होगा? नहीं सर, पूरा का पूरा तो नहीं जा सकता सर, हो सकता है कुछ ना कुछ गिर जाता होगा। ओके, गिर रहा है, देखिए कुछ ना कुछ मशीन में जाने से पहले गिर रहा है, जिसको हम बोलते हैं नॉर्मल लॉस। अब ये नॉर्मल लॉस मतलब क्या होता है, ये नॉर्मल लॉस आता कैसे? ये नॉर्मल लॉस आता है आपके पास्ट एक्सपीरियंस से। Past experience means what guys, जैसे कि मैं बता दे रहा हूँ कि पिछले दस साल से आपकी कंपनी चल रही है, सेम आपने पिछले दस साल से आप देख रहे हो कि जब भी, भी मैं प्रोसेस वन में मटेरियल को पुट कर, मतलब यहाँ पे इनपुट करता हूँ तो कुछ ना कुछ पार्ट गिर जाता है। तो पास्ट एक्सपीरियंस से पता चलता है कि हर बार लगभग ट्वेंटी परसेंट का नॉर्मल लॉस मेरा हो जाता है। अब ये मशीन में गया नहीं, मशीन में जाने से पहले ही लॉस हो चुका है। ओके, जिसको हम नॉर्मल लॉस बोलते हैं। अब ये जो नॉर्मल लॉस है ना गाइस, ये अनअवॉइडेबल लॉस है और अनकंट्रोलेबल है, इसको आप अवॉइड कर ही नहीं सकते, वो गिरता ही गिरता है। हो सकता है कुछ ऐसे भी होंगे हमारे जो लेबर हैं मशीन में डालने के बजाय इसको चोरी कर लेते होंगे, छुपा देते होंगे। कहाँ वो आते हैं सुपरवाइज़र देखने के लिए, होता है, होता है, कुछ ना कुछ आपको देखने को मिलेगा, मैं बताऊंगा आपको नॉर्मल लॉस में हो सकता है। ओके, क्यों लॉस जो होगा वो विजिबल भी होता है और इनविजिबल भी होता है। कुछ लॉस ऐसे होते हैं जो दिखाई देते, कुछ लॉस ऐसे होते हैं जो दिखाई नहीं देते, मैं अभी भी बता रहा हूँ आपको। तो गाइस ऐसे भी लॉस आपको देखने को मिलेंगे। इनको तो दिया तो था इनपुट डालने के लिए ट्वेंटी थाउजेंड, बट हो सकता है कुछ ना कुछ हो सकता है कि ये नॉर्मल लॉस गिर के ख़राब हो जाते होंगे, ओके, या फिर कुछ चोरी हो जाते रहेंगे। अब जो मशीन में गया है तो उसके ऊपर काम चालू होगा, प्रोसेस होगा, राइट। तो बताइए जो मशीन के अंदर गया है तो मशीन के अंदर खर्चे होंगे कि नहीं होंगे? हाँ सर, मशीन के अंदर भी खर्चे होंगे। जैसे कि पकड़ सकता हूँ मशीन का इलेक्ट्रिसिटी, ये रेंट पे लिए रहेंगे तो रेंट का खर्चा, मशीन अगर खुद की होगी तो डेप्रिसिएशन का खर्चा, राइट। तो सारे खर्चे अगर होते हैं जिसको हम ओवरहेड्स के नाम से जानते हैं, तो ये भी एक तरह का खर्चा टू फाइव वन फाइव का एक खर्चा हुआ है, एक एग्जाम्पल ले लो, राइट। अब मुझे एक बात बताना, मशीन के अंदर गाइस कुछ ना कुछ मटेरियल भी तो लगते होंगे, जैसे मैं पकड़ लेता हूँ ऑयलिंग का काम, ग्रेसिंग का काम, ये सारी चीज़ों को पकड़ लिया, कुछ मटेरियल है, ओके, इनडायरेक्ट मटेरियल है, कुछ भी मटेरियल पकड़ के चलते हैं। जैसे कि आपको दिखा रहा फोर्टी एट थाउजेंड सिक्स ट्वेंटी का एक मटेरियल भी इसके अंदर गया। तो खर्चे कितने हो गए देखिए, ये इनपुट का खर्चा डेबिट साइड में आएगा, जितने भी खर्चे हैं डेबिट साइड में लिखने हैं आपको, मटेरियल का खर्चा, मशीन का खर्चा, राइट, ये सारे खर्चे हो रहे हैं। और ऊपर से ये जो लेबर है जो मशीन में इनपुट तो कर रहा है, तो ये लेबर अपनी पगार लेगा कि नहीं लेगा? हाँ लेगा, लेबर के भी खर्चे हैं thirty two thousand eight sixty five rupees के प्रोसेस वन में। बात समझ में आया? अब इन्होंने मशीन में इनपुट कितना डाला है? बीस हज़ार यूनिट का डाला है। क्या जरूरी है बीस हज़ार का बीस हज़ार ही आउटपुट आए? सर नहीं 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 नहीं, कभी जरूरी नहीं, राइट। क्या सर बीस हज़ार यूनिट डालेंगे तो क्या इक्कीस हज़ार आ सकता है? अरे गधे लोग कैसे आएगा रे बाबा, डाला तो बीस ही हज़ार है, बीस हज़ार से कम ही आएगा ना, राइट। तो देखिए जब प्रोसेस वन में इन्होंने बीस हज़ार का इनपुट डाला है तो वो इनपुट मतलब रॉ मटेरियल होगा। सपोज ये रॉ मटेरियल कच्चा माल है तो कुछ आधा तो बनेगा। जैसे कि अगर मैं पकड़ लूँ एक शर्ट कंपनी है तो ये सपोज ये कॉटन डाल रहा है, कॉटन डाल रहा है मतलब यहाँ पे क्या बन रहा है, धागा बन रहा है, जिसको हम थ्रेड बोलेंगे। ओके, ये वाले प्रोसेस में धागा बन के रेडी होगा। तो कितना आ रहा है आउटपुट, दिख रहा है अठारह हज़ार के जी का आउटपुट आया है। अब देखिए गाइस अठारह हज़ार के जी का आउटपुट आया है। जरूरी नहीं कि जितने धागे आए होंगे वो पूरे के पूरे धागे अच्छे भी होंगे, राइट। हो सकता कुछ धागे ऐसे भी होंगे जो खराब हो गए रहेंगे बनने के बाद, जिसको हम बोलते हैं एबनॉर्मल लॉस। अब ये एबनॉर्मल लॉस कब होता है ये भी जानने की ज़रूरत है। हो सकता है मशीन की प्रॉब्लम की वजह से हो गया रहेगा, मशीन में कुछ प्रॉब्लम हो गई रहेगी जिसकी वजह से कुछ थ्रेड जो थे वो ख़राब हो गए, हो गया एबनॉर्मल लॉस हो सकता है। या फिर हो सकता है हमारे एम्प्लॉय ने थोड़ा ध्यान नहीं दिया मशीन में कहीं बराबर, ओके बराबर से इनपुट नहीं किया, जिसकी वजह से ये एबनॉर्मल लॉस हुआ होगा। मतलब कि इनकी नज़रअंदाजी की वजह से इन्होंने उतना ध्यान नहीं दिया। हो सकता है पावर फेलियर की वजह से भी मशीन चालू थी, बीच में पावर कट हो गया, जिसकी वजह से कुछ चीज़ें खराब हो गई, वो बनने के बाद पता चलेगा ना abnormal loss, but normal loss बनने से पहले हो रहा है, ये याद रखना। दोनों में इंपॉर्टेंट है जो बात बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। नॉर्मल लॉस किसी चीज़ के मशीन में जाने से पहले हो रहा है, एबनॉर्मल लॉस मशीन में से निकलने के बाद हो रहा है, ये बात हमेशा याद रखना, ये याद रखना। अब एबनॉर्मल लॉस हो चुका है, ओके। अब बताइए जो एबनॉर्मल लॉस हुआ है और ये जो आउटपुट आया है, आउटपुट जो आया है तो ये देखिए ये जो अठारह हज़ार यूनिट का जो आउटपुट आया है, बताइए ये इतने यूनिट का है, अठारह हज़ार यूनिट का, तो अगर मैं बोलूँ कि एक यूनिट का प्राइस क्या होगा, बताइए एक यूनिट का प्राइस, एक यूनिट का प्राइस क्या होगा, जिसको हम बोलते हैं कॉस्ट पर यूनिट। तो बताइए ये जो अठारह हज़ार यूनिट आए हैं उसके अंदर कौन कौन से खर्चे इंक्लूड है? सर एक तो बात बताऊं, ये अट्ठाईस रुपये का जो इसका खर्चा ये भी इंक्लूड है, ये लेबर ने भी अपना मेहनत किया तो मेहनत इसका भी खर्चा इसके अंदर इंक्लूड रहेगा। सर ये मशीन के जो खर्चे आए ये सब भी इसके अंदर इंक्लूड रहेंगे। सर ये मटेरियल का जो खर्चा वो भी इंक्लूड रहेगा। ओके ओके, मतलब कि ये सारे खर्चे इसके अंदर इंक्लूड हुए हैं ये खर्चों को कैलकुलेट करने के लिए। तो मतलब कि अगर मैं बात करूँ एक यूनिट को अगर कैलकुलेट करूँ तो ये सारों खर्चों को मेरे को क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। बात समझ में आ गया? तब जाके मुझे एक यूनिट का कॉस्ट का पता चलेगा, कितने यूनिट बन के रेडी हुए उससे डिवाइड कर दूंगा, राइट। बात समझ में आया? चलिए अब देखिए यहाँ से जो आउटपुट निकला, जैसे कि मैं बोल देता हूँ कि धागा, धागा मतलब एक थ्रेड निकला, तो धागे से हमको शर्ट बनाना है। तो शर्ट बनाने के लिए ये इनपुट यहाँ से, देखिए यहाँ से जो आउटपुट निकला है वो दूसरा लेबर दूसरे मशीन पे बैठा है, तो हम इसको दे देंगे। तो ये, ये क्या करेगा, इस मशीन में इनपुट करेगा वही अठारह हज़ार यूनिट का आउटपुट। बात समझ में आ गया? अभी यहाँ से धागा बन के जा रहा है, यहाँ पे शर्ट पीस बन रहा है, शर्ट पीस, ओके। यहाँ पे क्या बन रहा है, धागे से शर्ट पीस बन रहा है, ओके। तो चलिए लेबर अपना खर्चा ले रहा है eighty four thousand five fifty three का लेबर अपना खर्चा ले रहा है। तो ज़रूरी नहीं कि जितने भी धागे वो मशीन में डालेगा सबका सब अंदर ही जाएगा, कुछ ना कुछ पहले भी गिर जाता होगा, राइट। तो जिसको हम लोग नॉर्मल लॉस बोलते रहेंगे। अब सेकेंड वाले में हो रहा है फिफ्टीन परसेंट का नॉर्मल लॉस, राइट, ओके। अब मशीन में जितना यूनिट इन्होंने डाला अठारह हज़ार यूनिट, तो क्या ज़रूरी है अठारह हज़ार यूनिट का ही आउटपुट बाहर आए? नो सर, कभी ज़रूरी नहीं, अठारह हज़ार से कम ही आएगा, राइट, ओके। तो देखिए अब मशीन के खर्चे यहाँ पे भी होंगे ना भाई, ये भी मशीन है तो मशीन का इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा ये मशीन में होगा, ओके। यहाँ पे भी रेंट लग सकता है, यहाँ पे भी डेप्रिसिएशन हो सकता है। हाँ, कुछ मटेरियल यहाँ पे भी आपने डाले हैं, वो भी मटेरियल के खर्चे, जैसे कि अगर मैं पकड़ूँ मशीन एक्सपेंसेस यहाँ पे दस हज़ार पाँच सौ अट्ठासी रुपये का है और मटेरियल के खर्चे one lakh eight thousand two fifty nine का खर्चा दिख रहा है। तो अब बताइए, अब जो यहाँ से शर्ट पीस बन के रेडी होके निकल रहे हैं आउटपुट, तो हो सकता है कि ऐसा भी हो सकता है कि कुछ शर्ट पीस बन के जो रेडी हो रहे हैं, ओके, हमने जितना न-, कुछ ऐसे शर्ट पीस भी हो सकते हैं जो हमें खराब भी बन के निकल सकते हैं, जिसको हम एबनॉर्मल लॉस के नाम से जानते हैं, राइट। हो सकता है सर कुछ शर्ट पीस ऐसे भी हो सकते हैं, हमने सोचा था, ध्यान से सुनना, ये एबनॉर्मल गेन कभी आता है, पहले इंपॉर्टेंट चीज, एबनॉर्मल गेन कभी आता है, ये याद रखना। अब एबनॉर्मल गेन कभी आता, पता है हमने क्या सोचा था, पंद्रह परसेंट का नुकसान होता है, हम लोग ने एक्सपेक्टेशन लगा के रखा था कि सेकेंड प्रोसेस में जब हम डालते तो पंद्रह परसेंट का नुकसान होता है। ये बात समझ में आ गया, ओके। तो क्या हुआ रहेगा, ये एबनॉर्मल गेन आने का मेन रीज़न यही होगा, जब हम मशीन में डाले तो ऐसा जब डाले तो हो गया हमसे सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट का ही हमारा नॉर्मल लॉस हुआ है। कितने परसेंट का? दस परसेंट का। तो पाँच परसेंट का जो नॉर्मल लॉस होने वाला था वो नहीं हुआ, मतलब वो जो नॉर्मल लॉस नहीं हुआ मतलब वो अच्छे गुड्स बन के रेडी होके निकल गए हैं ना, तो इसको बोलते हैं एबनॉर्मल गेन, जो अच्छे गुड्स बन के रेडी हो गए। हमको लगा नहीं था कि वो हमारा अच्छे गुड्स बनेंगे, राइट। हमने तो सोच रखा था पंद्रह परसेंट का नॉर्मल लॉस होगा, बट वो कितने का गया है, दस परसेंट का, मतलब पाँच परसेंट का नॉर्मल लॉस हमने बचा लिया है, राइट। जब पाँच परसेंट का नॉर्मल लॉस बचा है मतलब अब जितने आउटपुट अच्छे निकलने वाले रहेंगे ना, पाँच परसेंट के आउटपुट भी तो अच्छे निकले होंगे, राइट। तो जिसको बोलते हैं एबनॉर्मल गेन। क्या बोलते हैं? एबनॉर्मल गेन। तो ये देखिए आउटपुट जो होगा, अब ये जो आउटपुट निकला है ये किसके ऊपर कैलकुलेट हुआ रहेगा? ऑब्वियसली सी बात है सारे सर ये सारे खर्चे, ये जो इनपुट डाला उसके खर्चे, ये मटेरियल का खर्चा, एक्सपेंसेस का खर्चा, सब खर्चे इसके अंदर इंक्लूड है, जिसको हम बोलते हैं कॉस्ट पर यूनिट। क्या बोलते हैं? कॉस्ट पर यूनिट। बात समझ में आया मैंने क्या बोला? कॉस्ट पर यूनिट मतलब कि ये जो आउटपुट निकल रहा है इसके अंदर सर लेबर का भी खर्चा है, इसके अंदर मटेरियल का भी खर्चा है सर, इसके अंदर मशीन का भी खर्चा है, और जो इनपुट होके आ रहा है वो भी खर्चा इसके अंदर इंक्लूड है। तो बताइए एक ये जो आउटपुट निकल के आ रहा है उसके लिए कितने खर्चे? चार खर्चे इंक्लूडेड है। ये बात समझ में आ गया। तो सर ये एबनॉर्मल गेन में भी कितने खर्चे इंक्लूडेड है? सर ऑब्वियसली सी बात है चारों खर्चे इसमें भी इंक्लूड होंगे। ये पता कभी चल रहा है एबनॉर्मल गेन, पता कभी चल रहा है आपको? जब वो बाहर आउटपुट हो रहा है तब ना, तो आउटपुट होने तक के प्रोसेस में तो ये सब खर्चे लग चुके हैं, राइट, ये सारे खर्चे लग चुके, तब इसके अंदर भी क्या होगा, सीपीयू पे निकलेगा। एंड सेम एबनॉर्मल लॉस भी आपका सीपीयू पे निकलता है। बात समझ में आया? चलिए अभी थर्ड देखिए, अभी यहाँ से जो इनपुट निकलेगा वो जाके यहाँ पे, ओके सॉरी, यहाँ से जो आउटपुट निकलेगा वो जाके यहाँ पे इनपुट का काम करेगा। बात समझ में आ गया? यहाँ से जो आउटपुट निकलेगा वो जाके ये वाले मशीन में इनपुट का काम। अब जरूरी नहीं जितने सिक्सटीन थाउजेंड निकले तो पूरे के पूरे इसमें इनपुट जो होंगे पूरे के पूरे जाएगा, कुछ ना कुछ तो भाई निकल गिर जाता होगा। बात समझ में आया? डालने से पहले, जिसको हम लोग नॉर्मल लॉस के नाम से जानते हैं, राइट। अब बताइए जो नॉर्मल लॉस है, मैं एक क्वेश्चन आप लोगों से और पूछ रहा हूँ, ये जो नॉर्मल लॉस इतने परसेंट का ख़राब हो रहा है, जो नीचे गिर जा रहा है, तो गाइस बताइए नॉर्मल लॉस को हम लोग रखेंगे क्या जो गिर जा रहा है? नहीं सर, उसको भंगार के भाव में बेचेंगे, कुछ पैसा मिलेगा। देखिए भंगार के भाव में बेच रहे तीन रुपये में। सेकंड वाले में भी जो गिर रहे थे उसको जो पंद्रह परसेंट का नुकसान है उसको भी भंगार के भाव में बेच रहे दो रुपये में। दिख रहा फर्स्ट वाले में भी बीस परसेंट का नॉर्मल लॉस हुआ, क्या रख के क्या करेंगे भाई, उसको बेच दो ना, कुछ पैसा मिल जाएगा, भंगार के भाव में बेच रहे हैं एक रुपये में। बात समझ में आया? बात समझ में आया? तो गाइस सेम यहाँ पे भी, तो ये वाली मशीन के अंदर भी तो गाइस मशीन के ऊपर खर्चा हुआ है, मशीन का रेंट लग सकता है, मशीन की इलेक्ट्रिसिटी लग सकती है, अगर रेंट खुद का रहेगा तो डेप्रिसिएशन हो सकता है, उसके बाद कुछ मटेरियल ये मशीन में भी लगे रहेंगे तो खर्चे। तो बात बताइए यहाँ से जो आप देखिए यहाँ से शर्ट पीस बन रहा था, अब ये जो फाइनल प्रोसेस है इसके अंदर से शर्ट बन के रेडी हो रहे हैं पैकेज वैकेज होके, तो अब ये क्या बन रहा है, फिनिश स्टॉक बन रहा है। क्या बन रहा है, फिनिश गुड्स बन के रेडी हो रहा है। तो कितने यूनिट बाहर आए हैं, पंद्रह हज़ार। हो सकता है गाइस कुछ ऐसे भी यूनिट होंगे जो शर्ट बन के जो रेडी हुए या तो ख़राब हो चुके होंगे, होता है ऑब्वियसली सी बात है कि सबके सब अगर मशीन में शर्ट डालोगे सबके सब अच्छे आएंगे क्या, नहीं आ सकते सर। तो हो सकता है कुछ ख़राब आ सकते, वो बनने के बाद पता चलता है, मतलब कि एबनॉर्मल लॉस भी किसके ऊपर कैलकुलेट होता है, सीपीयू के ऊपर। तो ये सीपीयू क्या है, cost per unit, cost per unit. ये कॉस्ट पर यूनिट क्या है सर, यही सब तो सारे खर्चे जो इन्वॉल्व है ना, उसको उसका एक यूनिट के पीछे कितना लग रहा है वो खर्चों को हम लोग कैलकुलेट करते हैं, जिसको बोलते हैं कॉस्ट पर यूनिट। बात समझ में आ गया? हो सकता है हमारा अगर सेकंड प्रोसेस यहाँ पे जो एबनॉर्मल गेन भी हो सकता है। एबनॉर्मल गेन कौन से कंडीशन में होता है, जब हमारा नॉर्मल लॉस कम हो जाता है। जब हमारा नॉर्मल लॉस कम होता है तब हमारा एबनॉर्मल गेन आ जाता है। अब एबनॉर्मल गेन कभी आ सकता है सर, बताइए ना।
एबनॉर्मल गेन कैसे आता है? एबनॉर्मल लॉस तो समझ में आ गया सर, हो सकता है एबनॉर्मल लॉस आने का रीज़न यही है सर, जैसे कि इस प्रोसेस में देखिए एबनॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस आने का यही है कि हमारे जो लेबर है उन्होंने नज़रअंदाज किया, उन्होंने काम को प्रॉपर नहीं देखा, इसके वजह से मशीन में जो डाला उस साइड से वो टेढ़ा हो गया, जिसकी वजह से वो ख़राब निकल गया। ओके, इसीलिए अठारह हज़ार यूनिट का ही आउटपुट निकल पाया है, बाकी थोड़ा ख़राब हो गया। वो मशीन में जाने के बाद, ये बनने के बाद पता चलता है। अब पता चला कि हो सकता है पावर कट हो गया, जिसकी वजह से मशीन में जो चीज़ें गई थी वो थोड़ी ख़राब निकली हुई है, इसकी वजह से एबनॉर्मल लॉस हो सकता है, राइट। ओके, या फिर मैनेजमेंट इनका प्रॉपर नहीं रहेगा जिसकी वजह से ख़राब हुआ रहेगा। तीन चीज़ें हो सकती जो भी है, मैं आपको दिखाऊंगा कि सारी चीज़ों को। अब एबनॉर्मल गेन कैसे हो सकता है? हाँ सर, एबनॉर्मल गेन ऐसे हो सकता है, हमारे वर्कर जो थे वो बहुत एफिशिएंट थे, एफिशिएंट मतलब बहुत अच्छे से काम कर रहे थे। हमने तो सोच रखा था पंद्रह परसेंट का लॉस होगा यहाँ पे ये वाले सेकेंड प्रोसेस में, बट हमारे लेबर इतने अच्छे थे कि उन्होंने सिर्फ दस परसेंट तक का ही लॉस होने दिया। मतलब कि अपनी ईमानदारी किया, अच्छे से काम किया, तो जिसकी वजह से जो अच्छे से काम किया तो पाँच परसेंट का कुछ एक्स्ट्रा आया रहेगा ना आउटपुट, जिसको हम बोलते हैं एबनॉर्मल गेन। बात समझ में आ गया एबनॉर्मल गेन, बात समझा सबको एबनॉर्मल गेन कैसे आया? ओके, तो गाइस ये सारा का सारा मैं आपको, ये सारे सम्स मैं आपको करवाने वाला हूँ। ओके, सारे सम्स करवाऊंगा यहाँ पे। अब बात करते हैं क्या सर नॉर्मल लॉस क्या होता है, एबनॉर्मल लॉस क्या होता है, एबनॉर्मल गेन क्या होता है, नॉर्मल आउटपुट क्या होता है, एक्चुअल आउटपुट क्या होता है, बिकॉज ये आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में पूछते हैं। इन फ्यूचर अगर आप कहीं पे जाते हो जॉब के लिए, अगर पूछ लिया तो आपको पता होना चाहिए। ये जल्दी कोई बताता नहीं है, बट मैं आपको पूरा डिटेल में बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। ओके, तो नॉर्मल लॉस के बारे में देखिए, नॉर्मल लॉस क्या है मशीन में डालने से पहले, और ये नॉर्मल लॉस क्या होता है, ये हम अंदाज़ा लगाते हैं कि हमारे पास्ट एक्सपीरियंस को देख के कि हर साल पिछले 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 के पिछले सालों से हमने देख रहे पास्ट एक्सपीरियंस में हमेशा प्रोसेस वन में ट्वेंटी परसेंट तक का नॉर्मल लॉस हो जाता है, तो इसलिए हमने बोला कि हमारा ट्वेंटी परसेंट तक का नॉर्मल लॉस होगा। बताइए ये कंट्रोलेबल है क्या? इसको हम पूरा का पूरा ये नॉर्मल लॉस को कंट्रोल कर सकते हैं क्या? ये हमारे हाथ में है क्या? नहीं सर, ये हमारे हाथ में नहीं है सर। हो सकता है कुछ ना कुछ गिर जाता है यार, ज़रूरी नहीं कि सबका सब मशीन में ही जाए। हो सकता है कुछ हमारे लेबर ऐसे रहेंगे भाई, कुछ ना कुछ एक दो यूनिट ने चोरी कर लेते रहेंगे, हो सकता है गाइस, हो सकता है। कहाँ हम लोग देखने जाते हो, कुछ ना कुछ छोटे छोटे यूनिट रहेंगे, निकल जाते रहेंगे ये। ओके, तो इसका तो ये मान के चलते कि, बट हाँ एबनॉर्मल लॉस जो होता है ना गाइस, ये गुड्स को बनने के बाद पता चलता है। अब इसके, इसके पीछे का कारण क्या मैंने बताया, इसके पीछे का कारण यही हो सकता है हमारे लेबर अच्छे से काम नहीं कर रहे थे, राइट, मशीन का पावर कट हो चुका था, पावर फेलियर जिसको बोलते, राइट। हो सकता है हमारी मशीन पुरानी है जिसकी वजह से ख़राब हो रहे, हमारे हो सकता है हमने रिपेयर नहीं कराया जिसकी वजह से ख़राब निकल रहे हैं, हो सकता है ये सारी चीज़ें, राइट। ये बात समझ में आ गया।
ओके, और एबनॉर्मल गेन कैसे होता पता चला? हमने तो सोच रखा था कि भैया हर साल पिछले पिछले के पिछले के पिछले के पूरे पास्ट एक्सपीरियंस को देखा तो सेकंड प्रोसेस में हमारा पंद्रह परसेंट का लॉस होता था, तो हमने पंद्रह परसेंट के लॉस के हिसाब से हमने चेक कर लिया था कि भैया इतना होगा। बट हमारे लेबर इतने अच्छे थे कि बेचारों ने क्या किया पता, बहुत अच्छा काम किया, जिसकी वजह से पंद्रह परसेंट के लॉस को उन्होंने बचा के टेन परसेंट तक ला दिया। बात समझ में आया? अब टेन परसेंट तक लेके आया तो हमने जो सोच के रखा था तो अब पाँच परसेंट का तो हमें बेनिफिट हो चुका है, जिस बेनिफिट को हम बोलते हैं एबनॉर्मल गेन। क्या बोलते हैं? एबनॉर्मल गेन। बात समझ में आ गया? वर्कर की एफिशिएंट की वजह से मशीन हो सकता है मशीन हमारी प्रॉपर चली होगी जिसकी वजह से हो गया रहेगा। ओके, समझ में आया? ओके, तो गाइस इन सारी चीज़ों को अब जो नॉर्मल लॉस होता है गाइस हमेशा याद रखना, ये जो नॉर्मल लॉस हुआ है, अब ये नॉर्मल लॉस जो भंगार के भाव में इसको बेचना पड़ेगा कि नहीं बेचना पड़ेगा? ऐसे फेंक देंगे क्या? नहीं, इसको भंगार के भाव में बेचेंगे। दिख रहा नॉर्मल लॉस भंगार के भाव में बेचेंगे, भंगार के भाव में बेचिए। चलिए ओके, तो सारी चीज़ों के बारे में मैंने आपको बता दिया। तो चलिए अब इसका थियरी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। देखिए यहाँ पे वेस्ट एंड लॉसेस, ऑब्वियसली सी बात है भैया, प्रोसेस प्रोसेस में कुछ तो लॉस होंगे होंगे। तो चलिए देखते हैं क्या बोल रहा। A manufacturing process is likely to give rise to some waste and losses. कुछ तो वेस्ट होंगे, कुछ तो लॉस होंगे। Let us first to be clear about the exact meaning of this terms waste. Waste का मतलब क्या होता है एंड लॉसेस का मतलब क्या होता है। ओके, वेस्टेज क्या है, लॉसेस क्या है। तो चलिए वेस्ट का मतलब देखिए, वेस्ट में भी इनविजिबल और विजिबल। मैंने पहले भी बोला ये इनविजिबल भी हो सकता है, विजिबल भी हो सकता है, दिखाई भी दे सकता है, नहीं भी दिखाई देगा, ऐसे भी लॉसेस होते हैं। ओके, तो देखिए invisible waste means losses of material by way of evaporation and shrinkage. Okay, चलिए एवेपोरेशन का मतलब होता है गाइस जो ऐसे हो सकते हैं हमारे मशीन में हमने जो चीज़ों को डाला, अगर कोई सपोज हमारा जैसे कि हमने गन्ने के जूस, हमें हम लोग गन्ने का जूस बना रहे हैं, मतलब कि शक्कर बना रहे, सॉरी एक शक्कर बना रहे हैं, ओके, हमारी शक्कर बनाने की कंपनी है। तो हमने जब गन्ने को डाला तो कुछ पार्ट ऐसे थे जो पानी वाले थे, पार्ट कैसे थे, पानी। तो वो पानी वाले पार्ट मशीन में जब गए तो पानी जो था वो कुछ गिरने की वजह से सूख गया, ख़राब हो गया, नीचे ज़मीन पे गिर रहा है मशीन में से, वो ख़राब हो गया ना। अब बताइए जब वो ख़राब हो गया है, सूख गया है, उसको भंगार के भाव में बेचेंगे क्या? नहीं बेचेंगे। तो ये बात समझ में आया। एवेपोरेशन का मतलब होता है वाष्पीकरण, जो हवा में पानी बन के पानी था वो हवा में बन के उड़ गया। श्रिंकेज मतलब क्या गाइस, मैंने बताया था श्रिंकेज का मतलब मैंने बताया था जो हमारे एम्प्लॉय एक दो चीज़ें बीच में से निकाल के गायब कर लेते, जो पता ही नहीं चलता कि किधर गया, इनविजिबल है ना, इसीलिए तो लिखा है इनविजिबल वेस्ट। मतलब क्या, इन दोनों का मतलब इनविजिबल है, ये दोनों दिखाई नहीं देते, एक तो हवा बन के उड़ गया है और दूसरा हमारे एम्प्लॉय ने गायब कर दिया भैया, लेबर ने। बात समझ में आया? बोलो हाँ सर। दिस Is also called weight loss. इसको बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये, वेट लॉस को अंडरलाइन करो, मैं अभी भी बोल रहा हूँ, आएगा क्वेश्चन में weight loss. As the material physically disappears, invisible waste obviously has no sale value. इसको तो आप भंगार के भाव में बेच ही नहीं सकते, मतलब वेट लॉस जो लिखा है गई है भैया, जो इवेपोरेशन हुआ है एंड श्रिंकेज हुआ है, इसका कोई सेल वैल्यू रहेगा क्या? ये तो दिखाई ही नहीं दे रहे हैं। पानी था वो, वो हवा बन के उड़ गया, सूख गया भैया, चोरी, चोरी कर लिया, दिखाई ही नहीं, तो इसको बेचोगे कहाँ पे? कहाँ पे बेचेगा इसका मालिक भैया? बेच पाएगा नहीं, इसका कोई सेल वैल्यू है नहीं। बात समझ में आ गया। अगर क्वेश्चन में आता है वेट लॉस तो आप लोग गलती से उसका कोई भी सेल वैल्यू नहीं रहेगा, मैं अभी भी बता रहा हूँ। नेक्स्ट है विजिबल वेस्ट, दिख रहा है? Visible waste means residue such as a slag also having no sale value. Okay, thus waste कैसे भी होने दो, चाहे वेस्ट जो होगा या तो विजिबल या तो इनविजिबल, कोई भी वैल्यू नहीं उसकी, सेल वैल्यू तो है ही नहीं भैया। तो सर सेल वैल्यू किसको हम भंगार के भाव में बेच सकते हैं? हाँ सर, लॉसेस को बेच सकते हैं। लॉसेस कौन से लॉसेस को सर? देखिए स्क्रैप जो गिर गया था, जो दिख रहा है खराब हुआ है, ओके, उसको, रेसिड्यू कुछ बाकी पड़ा हुआ है माल, स्पॉइलेज जो नुकसान हो गया है, या डिफेक्टिव यूनिट्स जो गलती से बनने चाहिए थे बहुत अच्छे प्रोडक्ट, जिसकी वजह से थोड़े से की वजह से वो ख़राब बन गया, तो अब क्या वो डिफेक्टिव हो गया ना, राइट। आप लोगों ने टी शर्ट का देखा रहेगा, कुछ टी शर्ट में कुछ डिफेक्टिव हो जाता था, उसको क्या करते हैं उन लोग, सस्ते भाव में बेच देते हैं, राइट। तो डिफेक्टिव यूनिट्स, अब इन चारों का तो कुछ ना कुछ वैल्यू होगा ना, तो इसलिए लिखा हैविंग अ सम वैल्यू, देखा having a some value, sale value रहेगा। The sale value of scrap, और ये जो सेल वैल्यू रहेगा ये भंगार का भाव रहेगा। कौन सा भाव रहेगा? स्क्रैप, जिसको हम भंगार का भाव बोलते हैं। इज ऑलवेज, ये हमेशा lower than the cost of production. Okay, obviously सी बात है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन से कम रहेगा। सर बताओ ना कैसे सर, कैसे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन से कम रहेगा? भैया आपने देखे ना एग्जाम्पल लिखा है ना यहाँ पे, leading to the financial loss. देखिए एग्जाम्पल देखिए, example the cost of production of defective units, मतलब जो यूनिट बन के रेडी होना था सौ रुपये की कॉस्ट लगती थी, बट वो डिफेक्टिव हो गया, क्या अब सौ रुपये में बिकेगा? No sir, it can be sold as a scrap for rupees twenty. अब उसको भंगार के भाव में बेचना पड़ेगा बीस रुपये में। तो बताइए आपको leading to a financial loss कितने का हो गया? अस्सी रुपये का। मतलब अगर वही गुड्स अच्छा बन जाता तो मार्केट में उसकी कॉस्ट सौ रुपये की लगी है भैया, सौ रुपये की कॉस्ट लगी तो मतलब एक सौ बीस एक सौ तीस रुपये में बिकता था वो, राइट। तो अभी उसकी कॉस्ट सौ रुपया लगी मतलब वो डिफेक्टिव बन गया भैया, खराब बन गया। अब सौ रुपये का कोई देगा, सौ रुपये की कॉस्ट भी देगी क्या कोई हमें? हमारा तो खर्चा सौ रुपया लगा है, क्या हम उसको एक सौ बीस रुपये में बेच सकते क्या? खराब प्रोडक्ट हो गया तो उसको भंगार के भाव में बेचा, स्क्रैप के भाव में बेचा, कितने रुपए में? बीस रुपये में। तो बताइए लॉस कितने का हो रहा है? अस्सी रुपये का तो लॉस हो रहा है। तो बात समझ में आ गया सर? बताइए ना सर, किसका सेल वैल्यू नहीं रहता? हमेशा याद रखना वेट लॉस।
वेट लॉस, वेट लॉस का कोई भी, और वेस्टेज में चाहे वो विजिबल हो या इनविजिबल हो, कोई भी सेल वैल्यू नहीं। हाँ, लॉसेस में अगर स्क्रैप है, रेसिड्यू है, स्पॉइलेज है, डिफेक्टिव यूनिट है, इसका सेल वैल्यू होता है। बात समझ में आ गया सर? अब नॉर्मल लॉस बताओ ना सर, ऑलरेडी तो आपने बता तो दिया है यार, यहीं पे तो बताया है। चलो देखते इधर देखिए नॉर्मल लॉस। तो चलिए नॉर्मल लॉस को भी पढ़ लेते क्या है। देखिए normal loss, the first step is to fix the normal loss. सबसे पहले हमको नॉर्मल लॉस, ये normal loss on the basis of technical studies, आपको टेक्निकल स्टडीज करना पड़ेगा और आपके पास्ट एक्सपीरियंस, मैंने भी तो ये बता रहा था, आप अपने पास्ट एक्सपीरियंस से तो पता लगाते हैं कि पिछले 20 साल से, पिछले 10 साल से आपके हर प्रोसेस में, पहले वाले प्रोसेस में हमेशा 20% का नॉर्मल लॉस होता है, इसलिए आपने ये अंदाज़ा लगा दिया कि 20% का नॉर्मल लॉस होगा। ये होगा, हुआ नहीं है, होगा, ऐसा अंदाज़ा लगाया। और तो जब मशीन में आप डालते हो तो तब जाके आपको पता चलता है कि कितना लॉस हुआ है। आप समझ में आ गया? ओके, तो देखिए normal loss is the loss expected under the normal circumstances. ये तो नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस में होती है। इट इज़ अनअवॉइडेबल, बहुत इंपॉर्टेंट है। इट इज़ अनअवॉइडेबल और अनकंट्रोलेबल लॉसेस। इसको ना तो आप अवॉइड कर सकते हो ना इसको आप कंट्रोल में कर सकते हो, ये होना ही है, राइट, ये होना ही है, राइट। आप क्या बताइए, आप अपने एम्प्लॉय पे भरोसा कर सकते हो क्या? नहीं भैया, कुछ ना कुछ तो वो चोरी कर लेता होगा, या हो सकता है कि ऐसा है कि वो मशीन में डालने जाता होगा, कुछ गिर जाता रहेगा पहले ही, तो वो लॉस हो गया मेरे लिए। ओके, इसको हम लोग कंट्रोल में भी नहीं कर सकते, अनअवॉइडेबल लॉस भी है ये। ओके, इसको अवॉइड भी नहीं कर सकते, बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में पूछ सकता है। मैं अभी भी बता रहा हूँ, जो चीज़ें ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में पूछ सकता है मैं अभी भी बता रहा हूँ, जैसे कि मेथड ऑफ कॉस्टिंग, बताइए वेट लॉस का कोई सेल वैल्यू होता है? बोलिए नो, सेल वैल्यू नहीं होता। बात समझ में आया? तो जैसे कि यहाँ पे भी अनअवॉइडेबल एंड अनकंट्रोलेबल, आप देख लेना, आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में पूछेगा ये सब चीज़ें। नेक्स्ट है, it is inherent in the nature of material of process. अब नॉर्मल लॉस को कैलकुलेट कैसे किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉर्मल लॉस अगर आपको यूनिट कैलकुलेट करना है तो देखिए input into percentage of normal loss. आपने मशीन के अंदर कितना इनपुट डाला है उसी का परसेंटेज निकाल लीजिए। ओके, आपने नॉर्मल लॉस क्या बोला है, देखिए जैसे कि मैंने बोला है, देखिए सेम आपने मशीन में इनपुट कितना डाला है, 20,000 मशीन में डाला है, तो नॉर्मल लॉस बोल रहा है भैया 20% होगा, तो 20% किसका, यही 20,000 का तो होगा, तो वही डाला percentage of normal loss. Normal loss कितना है, 20% है, तो चलिए मशीन में इनपुट कितना डाला, 20,000 इंटू 20%, मतलब बोल सकते हैं कि हम लोग भैया यहाँ पे 4,000 का नॉर्मल लॉस है, मतलब 4,000 ऐसे यूनिट है तो मशीन में नहीं गए होंगे। समझ में आया मैंने क्या बोला?
बात समझ में आया? फॉर्मूला समझ रहा है क्या? पहले बोलिए फॉर्मूला समझ रहा है क्या? तो वही फॉर्मूला लिखा है। ओके, लिख रहा है इनपुट जितना मशीन में डाल रहे हो, डालने वाले थे, तो नॉर्मल लॉस क्या हो रहा है, बोल रहा है कि भैया जितना मशीन में डालने वाले हो उसी का तो ट्वेंटी परसेंट हमारा नॉर्मल लॉस हो जाता है। तो यही यहाँ पे लिखा है। अगर मुझे यूनिट कैलकुलेट करना है नॉर्मल लॉस की, तो जितना मशीन में डाल रहा हूँ इनटू, बताइए मेरे को कितना परसेंटेज दिया नॉर्मल लॉस का, बीस परसेंट दिया था नॉर्मल लॉस इनपुट का, तो डाल दीजिए, बता पता चल जाएगा चार हज़ार आ गया। ये बात समझ में आ गया। तो बताइए चार हज़ार यूनिट है, तो यही चार हज़ार यूनिट को मैं यहाँ पे लिख दूंगा चार हज़ार यूनिट। ये चार हज़ार यूनिट जो ख़राब हुआ है इसको क्या करूँगा, भंगार के भाव में बेचूंगा। तो अगर देखिए भंगार का भाव दिया है क्या, हाँ सर एक रुपये का भंगार का भाव दिया है, तो चलिए कोई बात नहीं, मैं इसको भंगार के भाव में, तो चार हज़ार यूनिट आया है जो गिरा था ख़राब हुआ था, उसको भंगार के भाव में बेचूंगा तो चार हज़ार रुपये मिल जाएगा। बात समझ में आ गया गाइस। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, ये एग्जाम में आता है, ये एग्जाम में आएगा, लिखा रहेगा normal loss is equal to, चार ऑप्शन दिए रहेंगे, ये वाला करेक्ट ऑप्शन है, मैं अभी भी बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है, बता रहा हूँ। देखिए बहुत स्लो लेके जाऊँगा, फास्ट मैं पढ़ाता नहीं हूँ, बहुत स्लो लेके जाऊँगा, बट डिटेल में लेके जाऊँगा, आपको समझ नहीं ऐसा रहेगा कि आपको डाउट नहीं आएगा, बिकॉज ये फ्यूचर में भी आपको एम कॉम में भी काम आने वाले हैं, आगे भी टाइम पे काम आने वाले, C M S, C S, C S जहाँ पे भी करने वाले हो वहाँ पे भी काम आने वाले। ओके, तो चलिए नेक्स्ट। ओके, अब बात करते हैं नॉर्मल आउटपुट की। ये नॉर्मल आउटपुट क्या होता है, राइट? तो देखिए सिंपल सा क्वेश्चन ना सर, बता दो ना नॉर्मल आउटपुट क्या होता है। देखिए मशीन में हमने डाला बीस हज़ार यूनिट, राइट, हमने मशीन में कितना डाला बीस हज़ार यूनिट, राइट। तो नॉर्मल लॉस कितना हुआ था चार हज़ार, राइट। नॉर्मल लॉस कितना होना चाहिए चार हज़ार यूनिट का, राइट। हमने बीस हज़ार यूनिट डाला तो नॉर्मल लॉस कितना हो गया चार हज़ार यूनिट का, राइट। तो बताइए, तो नॉर्मल, अब ये नॉर्मल लॉस इतने का हुआ चार, बीस हज़ार डाला है चार हज़ार का लॉस हुआ, तो आना कितना चाहिए था सोलह हज़ार, ये नॉर्मल आउटपुट आना चाहिए था, सोलह हज़ार आना चाहिए था। बट बताइए आपके क्वेश्चन में आया कितना है सर? आउटपुट जो आया है ना सर, एक्चुअल में आ गया अठारह हज़ार, मतलब कहीं ना कहीं कुछ फ़ायदा हुआ है सर, फ़ायदा हुआ है सर। आना तो सोलह हज़ार था बट आया कितना अठारह हज़ार आया सर, दो हज़ार एक्स्ट्रा आया। अब ये दो हज़ार एक्स्ट्रा आया मतलब यहाँ पे एबनॉर्मल लॉस नहीं हुआ रहेगा, एबनॉर्मल गेन हुआ रहेगा। ये बात समझ में आया क्या? एबनॉर्मल गेन। अब ये एबनॉर्मल गेन कैसे हुआ रहेगा? ऑब्वियसली सी बात है कि अब आपका नॉर्मल लॉस थोड़ा कम हो गया रहेगा, जिसकी वजह से एबनॉर्मल गेन आया। मतलब कि कहीं ना कहीं आपने बीस परसेंट जो सोचा रहेगा ना गाइस, वो कहीं ना कहीं दस परसेंट कुछ तो हुआ रहेगा, जिसकी वजह से यहाँ पे एबनॉर्मल गेन आया है। समझ में आया क्या? ओके, ऐसा कभी नहीं हो सकता आप बीस हज़ार यूनिट डालो और यहाँ पे आपको इक्कीस हज़ार यूनिट आए, ऐसा कभी नहीं हो सकता।
बात समझ में आ गया, बीस हज़ार यूनिट से कम ही आएंगे तो अठारह हज़ार यूनिट आए। अगर सपोज अगर ये नॉर्मल लॉस अगर मेरा चार हज़ार एक्चुअल में होता, ये तो मैंने एस्टिमेट किया है ना, ये तो मैंने एस्टिमेट किया है, राइट, ये मैंने तो एस्टिमेट करके पहले लिख लिया कि मेरा चार हज़ार का होगा, बट जब अगर चार हज़ार का अगर एक्चुअल में होता तो सोलह हज़ार ही आना चाहिए ना, तो आया कितना है, अठारह हज़ार आया है। मतलब कहीं ना कहीं गाइज ये नॉर्मल लॉस थोड़ा आपका कम हुआ है। जब आपने मशीन में एक्चुअल में डाले थे ना प्रोसेस में, तब जाके आपको पता चला कि आपका जो नॉर्मल लॉस है वो थोड़ा कम हो गया है, राइट। ये तो हमने एस्टिमेट पहले पास्ट एक्सपीरियंस को देख के पहले हम लोग ने इसको कैलकुलेट कर लिया था, पहले कैलकुलेट कर लिया था कि भैया इतना रुपये का इतना लॉस होगा, इतना खर्च, इतने रुपये हमको मिलेगा, ये पहले कैलकुलेट कर लिया। जब मशीन में जाने के बाद जब पता चला कि भैया मशीन में तो हमने बहुत अच्छा किया, हमारे लेबर ने अच्छा काम किया, मतलब ये थोड़ा कम हो गया रहेगा। बात समझ में आ गया, एबनॉर्मल गेन। तो सारी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। तो देखिए यहाँ पे वही लिखा है, तो देखिए तो नॉर्मल आउटपुट समझ में आया क्या, नॉर्मल आउटपुट कितना आना चाहिए था इस केस में, तो सर आपने मशीन में डाला था बीस हज़ार, जिसमें से तो बीस परसेंट का नुकसान हो गया था, राइट। तो बीस परसेंट का नुकसान मतलब बीस हज़ार का बीस परसेंट होता है चार हज़ार, तो आना चाहिए था नॉर्मल आउटपुट आना चाहिए था सोलह हज़ार, एक नॉर्मल आउटपुट था, इतना आना चाहिए था। तो बट आया कितना सर, एक्चुअल में अठारह हज़ार आया, मतलब दो हज़ार ज़्यादा आया, तो दो हज़ार ज़्यादा आया मतलब ये गेन हो गया यहाँ पे। बात समझ में आया। तो देखिए नॉर्मल आउटपुट क्या किया, ये वाले इनपुट से नॉर्मल लॉस के, नॉर्मल लॉस के इनपुट को ओके माइनस कर रहे हैं, डिडक्ट कर रहे हैं। तो देखिए क्या वही लिखा है क्या, नॉर्मल और expected output can be derived by the deducting the normal loss. Normal loss को हम डिडक्ट करते किससे, फ्रॉम द इनपुट. वही मैंने भी किया है, ये बीस हज़ार था, ओके, बीस हज़ार को मैंने किससे किया था, बोला था चार हज़ार से, इधर चार हज़ार आया था, ओके, तो ओके बीस हज़ार से इस चार हज़ार को डिडक्ट कर दो तो आपको सोलह हज़ार आ जाएगा। नॉर्मल आउटपुट इतना आना चाहिए था। अब बात करते हैं abnormal loss and abnormal gain की। तो चलिए, the next step is the compare the normal output with the actual output. हम लोग क्या करते हैं, नॉर्मल आउटपुट को एक्चुअल आउटपुट से कंपेयर करते हैं, तभी जाके हमको पता चलता है कि प्रोसेस डिटरमाइन कर पाता है quantity of abnormal loss and abnormal gain. हम लोग क्या करते हैं, नॉर्मल आउटपुट को एक्चुअल आउटपुट से क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं, जिससे हमको हम पता लगा पाते हैं, डिटरमाइन मतलब पता लगा पाते थे कि हमको एबनॉर्मल लॉस हुआ है या फिर एबनॉर्मल गेन। जैसे कि इस केस में देख लीजिए ना, नॉर्मल आउटपुट कितना आना चाहिए था सर, सोलह हज़ार आना चाहिए था, मैंने बताया। तो नॉर्मल आउटपुट को हमने एक्चुअल आउटपुट से कंपेयर किया, कंपेयर किया तो हमको दो हज़ार दिख रहा है कि अच्छा आउटपुट निकल गया। इस अच्छे आउटपुट को हम लोग क्या बोलते हैं, एबनॉर्मल गेन। बात समझ, समझ में आया, abnormal loss and abnormal gain का, का बात जो लिखा है मैंने इंपॉर्टेंट है वो बताना। तो चलिए यहाँ पे समझ में आया। तो देखिए तो इसको हम लोग this comparison is made by the preparing the statement of quantity reconciliation, इसको हम लोग क्वांटिटी रिकंसिलेशन बना के बताते हैं, ओके, जैसा मैंने किया अभी। अगर if the actual output is less than normal output, अगर आपका एक्चुअल आउटपुट नॉर्मल आउटपुट से कम है तो हम उसको क्या बोलते हैं, abnormal loss. On the other hand अगर एक्चुअल आउटपुट आपका मोर देन नॉर्मल आउटपुट है, एक्चुअल आउटपुट जैसे कि ये वाला केस, एक्चुअल आउटपुट देखिए एक्चुअल में मशीन में से बाहर कितना आया 18,000, आना कितना चाहिए था 16,000, मतलब एक्चुअल आउटपुट जो है ये वाला एक्चुअल आउटपुट नॉर्मल आउटपुट से ज़्यादा है, एक्चुअल आउटपुट ज़्यादा है नॉर्मल ओके आउटपुट से, तो इसको हम बोलते हैं क्या, एबनॉर्मल गेन। क्या बोलते हैं, एबनॉर्मल गेन। तो देखिए वही लिखा इधर, अगर आपका actual output is more than normal output it indicates the abnormal gain. बात समझ में आ गया। अब बताइए ना गाइस, एबनॉर्मल लॉस कैसे आता है? सर आपने तो बताया था, देखा एबनॉर्मल लॉस कब आता है, may be caused by abnormal circumstances, जैसे मैं बोल सकता हूँ कुछ एक्सीडेंट हो गया रहेगा जिसकी वजह से एबनॉर्मल लॉस हुए रहेंगे, या फिर इनएफिशिएंसी ऑफ वर्कर, हमारे वर्कर ने बराबर काम नहीं किया था बताया था, राइट। हो सकता है पावर बीच में कट हो गया जिसकी वजह से एबनॉर्मल लॉस हो गया, हो सकता है bad quality of raw material, हमको जो रॉ मटेरियल दिया गया था वो अच्छा नहीं था जिसकी वजह से मटेरियल खराब हुई मशीन में डालने के बाद, and so on. Sir abnormal gain कब होता है? तो एबनॉर्मल गेन में arises due to the efficiency of the worker, मतलब हमारे वर्कर ने बहुत अच्छे से काम किया रहेगा तभी तो एबनॉर्मल जो नॉर्मल लॉस था वो कम होके अच्छे गुड्स बन गए, वो एबनॉर्मल गेन कहलाने लगे। ओके, हो सकता है एक्सीलेंट क्वालिटी के गुड्स हमको मिल गए होंगे मटेरियल, जिसके वजह से अच्छे माल हमारे आउटपुट निकले। हो सकता है रिसेंटली हमने रिपेयर कराया रहेगा मशीन की, जिसकी वजह से अच्छे अच्छे माल निकल रहे हैं, एंड सो ऑन। बात समझ में आ गया। In both cases it is a desirable for the management to find out the and analysis the reason for the abnormality. बात इंपॉर्टेंट है। ओके, इन दोनों केस में मैनेजमेंट क्या करता है, डिजायरेबल कर सकता है कि कितना हमको बचाना है, राइट। यहाँ पे इन लॉसेस को, एबनॉर्मल लॉस को आप इसको कंट्रोल में कर सकते हो, एबनॉर्मल लॉस को, यही बता रहा है। अगर मैनेजमेंट प्रॉपर रहेगा, मैनेजमेंट ध्यान देता रहेगा तो हम अपने एबनॉर्मल लॉस को बचा सकते हैं, बट नॉर्मल लॉस को नहीं बचा सकते। इसलिए यहाँ पे नॉर्मल लॉस के यहाँ पे लिखा है अनअवॉइडेबल एंड अनकंट्रोलेबल कॉस्ट। बात समझ में आ गया। तो गाइस ये पूरी की पूरी थियरी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया।